नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको कुछ विशेष बताने जा रही हूँ। जैसे अभी अभी तुरंत नवरात्रि आने वाली है एक दो दिनों में तो नवरात्रि में हम देवी माँ को नैवेद्य चढ़ाते हैं। तो किस दिन कौन सा नैवेद्य चढ़ाएँगे तो हमारी मनोकामना पूर्ति होगी, उसके लिए मैं आप लोगों को बताती हूँ किस दिन कौन सा नैवेद्य चढ़ाएँगे। तो प्रथम दिवस को हम गौघृत का नैवेद्य चढ़ाएँगे, आरोग्य की प्राप्ति होती है इससे। द्वितीय दिवस शक्कर, दीर्घायु प्राप्ति के लिए। तृतीय दिवस दूध, दुखों की निवृत्ति के लिए। चतुर्थ दिवस मालपुआ, निर्णय शक्ति का विकास होता है इससे। पंचम दिवस केले का प्रसाद चढ़ाएँगे, बुद्धि का विकास होना होता है इससे। षष्ठम दिवस मधु चढ़ाएँगे आकर्षण और सुंदरता बढ़ाने के लिए। सप्तम दिवस गुड़, शोक मुक्ति व आकस्मिक विपत्तियों से रक्षा के लिए। अष्टम दिवस नारियल, हर प्रकार की पीड़ा का शमन करता है। नवम दिवस धान, जो कि लोक और परलोक का सुख मिलता है इससे। दसम दिवस काले तिल, परलोक भय से मुक्ति के लिए। तो इस प्रकार आपने जाना कि किस दिन देवी माता को क्या नैवेद्य चढ़ाना है। धन्यवाद।